Welcome to Gopal study point. Friends, आप सभी का आपके अपने चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी के महत्वपूर्ण टॉपिक मेधावी, सृजनशील, विशिष्ट प्रतिभावान शिक्षणार्थियों की आवश्यकता को समझना, addressing the talented, creative, specially abled learners. Friends, ये टॉपिक आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपके आगामी परीक्षा CTET exam, UPTET exam और अन्य राज्यों के टेट एग्जाम, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा और DSSSB के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अतः आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए। और फ्रेंड्स, यदि आप अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब का बटन नीचे दिया होगा, आपको सिंपली इसको प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करते हैं तो वो लाल रंग का बटन भूरे रंग में चेंज हो जाएगा और साथ के साथ एक घंटे का निशान बन के आएगा, उसको भी आपको प्रेस करना है सो that मेरे आने वाली वीडियो के जो डेली अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके, वो भी बिना किसी सर्च के। और फ्रेंड्स, आपको मेरी प्लेलिस्ट पे जाने के लिए सिंपली अपने स्क्रीन को जैसे आप टच करेंगे तो टॉप राइट कॉर्नर पर एक आई का बटन दे-, दिखाई देगा, वहाँ पर प्रेस करके आप मेरी कंप्लीट वीडियो जो कि child development pedagogy, science, mathematics, Hindi, environmental study की आपको वहाँ पर सभी कंप्लीट वीडियो मिल जाएगी, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप उन सभी वीडियो को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करते हैं, मेधावी, सृजनशील, विशिष्ट प्रतिभावान शिक्षणार्थियों की आवश्यकता को समझना, addressing the talented, creative, specially abled learners. तो फ्रेंड्स, हमने इस वीडियो में 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लिया है जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप स्वयं से इन सभी 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिए और फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आपने कितना स्कोर किया है। और फ्रेंड्स, यदि आप वीडियो में कोई इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो आप प्लीज़ लिख सकते हैं अपने कमेंट बॉक्स में, मैं जल्दी से जल्दी उसका उत्तर देने की कोशिश करूंगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। जैसा कि पहला क्वेश्चन दिया है, प्रतिभाशील बालक शारीरिक विकास, शैक्षणिक उपलब्धि, बुद्धि और व्यक्तित्व में वरिष्ठ होते हैं। यह कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? यह कथन किस विद्वान ने दिया था? तो सबसे पहले फ्रेंड्स, मैं आपको प्रतिभाशील, प्रतिभाशाली बालक के विषय में चंद शब्दों में समझाना चाहूँगा। तो प्रतिभाशाली बालक कौन से होते हैं? प्रतिभाशाली बालक वे होते हैं जो सामान्य बालकों की अपेक्षा बुद्धि में मौलिक चिंतन, कार्य करने की कला, सृजनात्मकता, विषय वस्तु को समझने की क्षमता, जोखिम लेने की क्षमता इत्यादि में श्रेष्ठ होते हैं। दूसरा पॉइंट इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि जो इनकी बुद्धि लब्धि होती है ये बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट है और अलग से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इनकी जो बुद्धि लब्धि होती है वो 120 के ऊपर होती है। तो प्रतिभाशाली यदि बच्चों की बुद्धि लब्धि पूछा जाए तो 120 के ऊपर होती है। तो चलिए दोस्तों अभी हम अपने क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। प्रतिभाशाली बालक शारीरिक विकास, शैक्षणिक उपलब्धि, बुद्ध शैक्षणिक उपलब्धि, बुद्धि और व्यक्तित्व में वरिष्ठ होते हैं। तो यह कथन किस विद्वान का है? तो ये कथन दिया था श्री टर्मन जी ने, तो जो कि ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का सही है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डी होन और कफ की सूची के आधार पर प्रतिभावान बालकों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो हमें सही कथन का सिलेक्शन करना है। तो पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन दिया है सामान्य बुद्धि का प्रयोग अधिक करते हैं, करेक्ट है। कठिन कार्यों को आसानी से कर लेते हैं, ये भी करेक्ट है। ऐसे बालक सब कुछ आसानी से याद कर लेते हैं, ये भी करेक्ट है। तो इस प्रकार उपरोक्त तीनों कथन हमारे सही हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिभाशाली बालकों की विशेषताओं के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अभी कौन-कौन से कथन हैं वे पढ़ लेते हैं। ऐसे बालक नवीन व्यक्तियों, स्थानों और परिस्थितियों में शीघ्र से समायोजन कर लेते हैं। तो ये भी जो हमारा स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। अब दूसरा दिया है ऐसे बालक में अवधान का विस्तार अधिक नहीं होता है, तो ये हमारा करेक्ट नहीं है। तो इस तरह से हमारा जो ऑप्शन नंबर वन ही करेक्ट है, केवल वन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिभाशाली बालकों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं कथन का सिलेक्शन करना है। तो फ्रेंड्स जैसा कि पहला ऑप्शन दिया है ऐसे बालक की रुचि दूसरों की आलोचना में अधिक होती है, तो यही हमारा क्या है, सही नहीं है। बाकी ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। तर्क करने की योग्यता सामान्य बालकों से अधिक होती है, ये सही है। ये बालक सामाजिक दृष्टि से सुदृढ़ होते हैं, ये भी सही है। ऐसे बालकों में ज्ञान की जिज्ञासा, मौलिकता और दृढ़ इच्छा शक्ति पाई जाती है, ये भी सही है। तो फ्रेंड्स पहला ऑप्शन जो है ऐसे बालकों की रुचि दूसरों की आलोचना में अधिक होती है, ये सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का right answer option number one है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हेलिंगबर्थ ने प्रतिभाशाली बालकों के पाठ्यक्रम में समृद्धि के लिए क्या कार्यक्रम बताए? तो कौन से कार्यक्रम बताए वो हमें बताना है। तो फ्रेंड्स इसमें पहला ऑप्शन दिया है आधुनिक भाषाओं का अध्ययन, ये भी उन्होंने बताया। जीवन गाथाओं का अध्ययन, ये भी बताया। विशेष योग्यताओं में परीक्षण, ये भी बताया। तो इस तरह से उपरोक्त सभी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिभाशाली बालकों के शिक्षकों की विशेषताओं के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो सही नहीं कथन का हमें चयन करना है। तो फ्रेंड्स इसमें मैं राइट आंसर पढ़ देता हूं सो दैट वीडियो काफ़ी लंबा ना हो। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, विशिष्ट प्रशिक्षण एवं प्रमाण पत्र का होना अत्यंत आवश्यक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अनिवार्य रूप से किसी नई वस्तु का सृजन करना ही सृजनात्मकता है, यह कथन किसका है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो ये कथन दिया था जेम्स ड्रेवर ने, जेम्स ड्रेवर ने कि अनिवार्य रूप से किसी वस्तु का सृजन करना ही सृजनात्मकता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिलफोर्ड के सृजनात्मकता के प्रमुख तत्वों में से कौन सम्मिलित नहीं है? तो कौन सा तत्व है जो सम्मिलित नहीं है? तो ये है आविष्कारात्मक सृजनात्मकता, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। ये सृजनात्मकता के प्रमुख सिद्धांत तत्व जो कि गिलफोर्ड ने दिए थे उसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ट्रेलर महोदय ने सृजनात्मकता के प्रकार में किसको सम्मिलित किया जाता है? तो किसको सम्मिलित किया जाता है? तो जैसा कि ऑप्शन में दिया है नवाचारित सृजनात्मकता को, ये भी करेक्ट है। आयातित सृजनात्मकता, ये भी करेक्ट है। अभिव्यक्तात्मक सृजनशीलता, ये भी करेक्ट है। तो इस तरह से हमारे सभी ऑप्शन करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सृजनात्मक बालक के प्रशिक्षण के लिए किन तरीकों को अपनाया जाता है? तो कौन से ऐसे प्रशिक्षण हैं, प्रशिक्षण करने के लिए तरीके हैं जिसको सृजनात्मक बालक के लिए अपनाया जाता है? तो फर्स्ट है चित्र पूर्ति परीक्षण। तो दोस्तों मैं आपको चित्र पूर्ति परीक्षण के विषय में बताना चाहूँगा कि चित्र पूर्ति परीक्षण में अपूर्ण चित्रों को पूरा करना पड़ता है। सेकंड, वृत्त परीक्षण, ये वृत्त परीक्षण भी अपनाया जाता है। और वृत्त परीक्षण में क्या होता है, इसमें वृत्त के वृत्त के अंदर चित्र बनाए जाते हैं, तो ये भी करेक्ट है। नेक्स्ट है टीन के डिब्बे का परीक्षण। अब टीन के डिब्बे में क्या होता है, खाली डिब्बों में नवीन वस्तुओं का सृजन कराया जाता है, तो ये भी करेक्ट है। तो इस तरह से हमारे सभी ऑप्शन करेक्ट हैं, ये सभी इसका उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्लैंक दिया है फ्रेंड्स, ब्लैंक दिया है सृजन प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। तो प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है, तो जैसा कि इसमें ऑप्शन नंबर वन दिया है सृजनात्मक विचार, तो यही इसका संकेत नहीं है, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, जो प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उसमें सृजनात्मकता का होना अनिवार्य नहीं होता है, यानी कि अनिवार्य नहीं है कि सभी प्रतिभाशाली बच्चे सृजनात्मक हो, यह अनिवार्य नहीं होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है? हमें बुद्धिमान बच्चे का लक्षण नहीं है बताना है। फ्रेंड्स, जब भी कोई क्वेश्चन नहीं है का आता है तो उस क्वेश्चन को आप बड़े ध्यान से हल करेंगे, क्योंकि उस क्वेश्चन के गलत होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसलिए उस क्वेश्चन को दो बार पढ़ेंगे और उसको आराम से अपनी बुद्धि के हिसाब से सोचते हुए उस प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर ही उसका आंसर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number two. Option number two में दिया है वह जो प्रभावपूर्ण एवं उचित तरीके से संप्रेषण करने की क्षमता रखता है, यह लक्षण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप एक अति सक्रिय बालक को कैसे सही दिशा में लाएंगे? जो एक अति सक्रिय बालक होता है उसको कैसे सही दिशा में, सही डायरेक्शन में लाएंगे? दोस्तों ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और आप देख सकते हैं कंटिन्यू क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन यानी कि कंटिन्यू तीन क्वेश्चन UPTET नवंबर 2011 में पूछे गए हैं। आगे के सभी क्वेश्चन जैसे आप देखेंगे तो थर्टीन का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों उसे शामपट आदि साफ करने का काम देंगे। तो जो भी अति सक्रिय बालक है तो उसको सही दिशा में लाने के लिए क्या करेंगे, शामपट आदि साफ करने का काम देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्न में से क्या नहीं है? तो क्या नहीं है वो हमें बताना है। तो वो आ, क्या होता है दोस्तों, ये होता है ऑप्शन नंबर टू, दूसरों के साथ लड़ना। तो दूसरों के साथ लड़ना प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है, निम्न में से नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे फिफ्टीन नंबर का, विद्यार्थियों में अवांछित व्यवहार को किंचित परिवर्तित करने में सबसे प्रभावी पद्धति है। तो सबसे प्रभावी कौन सी पद्धति है? तो इसके विषय में मैं बताना चाहूँगा कि जो अवांछित व्यवहार के कारणों को ढूंढना एवं उपचार का प्रबंधन करना, ये ही जो है वो सबसे प्रभावी पद्धति है, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता विशेषता है। किस प्रकार के बालक की विशेषता है ये हमें बताना है। तो ये विशेषता होती है सृजनशील बालकों की, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का सही है। तो सृजनशील बालकों की क्या-क्या विशेषता होनी चाहिए, क्या-क्या विशेषता होनी चाहिए, ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों को, कमियों को और रिक्तियों के प्रति सजगता जो विशेषता होती है ये सृजनशील बालकों की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा कथन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? तो कौन सा ऐसा कथन है जो कि व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन, यानी कि पूर्ण अभिव्यक्ति, संगीतीकरण और सामान्य लक्षण की ओर निर्देशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विशिष्ट बालकों की शिक्षा हेतु शिक्षक को ध्यान देना चाहिए। किस चीज़ पर ध्यान देना चाहिए जो विशिष्ट बालकों को शिक्षा देने के समय? तो 18 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, व्यक्तिगत आवश्यकताओं व समस्याओं पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सृजनात्मक बालक में निम्न में से कौन सा गुण नहीं पाया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कौन सा गुण नहीं पाया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर फोर है, सीमित रुचियां। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सृजनात्मकता की विशेषता नहीं है? तो सृजनात्मकता की विशेषता कौन सी नहीं है? तो इसमें फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन में दिया है मौलिकता, जो कि सृजनात्मकता की विशेषता होती है, उत्पादकता भी होती है, नवीन ज्ञान की खोज भी होती है। तो हमारा ऑप्शन होता है अपरिवर्तनशीलता, जो कि सृजनात्मकता की विशेषता नहीं होती है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, अपरिवर्तनशीलता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या बच्चों की सृजनात्मकता के विकास में सहायक नहीं है? क्या चीज़ सृजनात्मकता के विकास में सहायक नहीं है? तो ये है ऑप्शन नंबर टू, और ऑप्शन नंबर टू जो है भाषण, भाषण नहीं है। तो फ्रेंड्स इस तरह से इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर टू, भाषण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सीखने का वह मॉडल जो बच्चों की सृजनात्मकता को उत्प्रेरित करता है। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं और आप देख सकते हैं कि राज्यों के किसी भी राज्य का यदि टेट एग्ज़ाम है तो उसमें कम से कम इस टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं और ये सभी क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है इन क्वेश्चनों को सभी को आप अटेम्प्ट कीजिए और अपने स्कोर का पता कीजिए कि आपकी तैयारी किस लेवल तक पहुंची है। और फ्रेंड्स यदि आप इस वीडियो को एक से दो बार देख लेते हैं तो 100% मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि इस टॉपिक से जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा वो क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, सीखने का वह मॉडल जो बच्चों की सृजनात्मकता को उत्प्रेरित करता है, तो वह कौन सा मॉडल है? तो इसका 22 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू, रचनावादी मॉडल। रचनावादी मॉडल जो कि ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मेधावी छात्र अध्ययन में बेहतर उपलब्धि हासिल नहीं कर पा रहा है, शिक्षक को निम्न में से उसके लिए कौन सी गतिविधि अपनानी चाहिए? तो कौन सी गतिविधि अपनानी चाहिए वो हमें बताना ही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू। और ऑप्शन नंबर टू में दिया है उसकी कम उपलब्धि का कारण पता करना, यानी कि उसकी उपलब्धि का जो कम कारण है, यानी कि उसकी कम उपलब्धि किस लिए हो रही है उसका कारण पता करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शिक्षार्थियों में सृजनात्मकता का पोषण करता है? यानी कि कौन सा कारण है या कौन सा कथन है जो कि सृजनात्मकता का पोषण करता है? तो 24 का जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू। और ऑप्शन नंबर टू में दिया है प्रत्येक शिक्षार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करना, करने एवं प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 25 नंबर का क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली विद्यार्थी कैसे होते हैं उनके विषय में हमें बताना है। तो प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के विषय में क्या कथन है जो कि सही है वो हमें बताना है। तो जैसे कि ऑप्शन नंबर वन में दिया है दोस्तों, स्वभाव के अंतर्मुखी होते हैं, तो नहीं, इसका प्रॉपर्टी है। नेक्स्ट है अपनी आवश्यकताओं को दृढ़तापूर्वक नहीं कह पाते, तो ये भी प्रॉपर्टी नहीं है। नेक्स्ट है अपने निर्णयों में आत्मनिर्भर होते हैं, ये करेक्ट है। तो नेक्स्ट है शिक्षकों से स्वतंत्र होते हैं, ये भी करेक्ट नहीं है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिभाशाली शिक्षार्थियों को क्या मतलब करना चाहिए या उनके द्वारा क्या कर सकते हैं, तो वो हमें विशेषता इसमें क्वेश्चन में बतानी है। तो जैसा कि इसमें 26 में बताया गया है, ऑप्शन नंबर वन में अधिगम निर्योग नहीं कर सकते, तो ये भी सही नहीं है। नेक्स्ट है ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालय द्वारा उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं, तो ये इसका ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट को और पढ़ लेते हैं फ्रेंड्स, शिक्षक के बिना अपने अध्ययन को व्यवस्थित कर लेते हैं, तो ये भी करेक्ट नहीं है। अन्य शिक्षार्थियों के लिए अच्छे मॉडल बन सकते हैं, तो ये भी करेक्ट नहीं कह सकते हैं। तो 26 का जो राइट आंसर बनता है वो है ऐसे सहयोग की आवश्यकता होती है जो सामान्यतः विद्यालयों द्वारा उपलब्ध नहीं कराए जाते हैं, इसलिए उनमें जो प्रतिभा होती है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसलिए होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 27 में खाली स्थान दिया है कि कारण प्रतिभाशालिता होती है, किसके कारण प्रतिभाशालिता होती है, तो ये हमें बताना है। तो फ्रेंड्स जैसे इसमें दिया है पहला ऑप्शन मनोसामाजिक कारकों के द्वारा तो नहीं होती है, आनुवंशिक रचना के द्वारा तो ये हो सकती है। नेक्स्ट है वातावरणीय अभिप्रेरणा के द्वारा, तो ये भी हो सकती है। तो इस तरह से हमारे, हमारा जो इस क्वेश्चन का आंसर है वो है ऑप्शन नंबर फोर, टू और थ्री हमारा ऑप्शन सही है, यानी कि दो और तीन का संयोजन होने के कारण ही प्रतिभाशालिता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रभाव पूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन किसके कारण साथ संबंधित तत्व है, यानी कि किसके साथ संबंधित तत्व है। तो प्रभावपूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन, तो ये होता है फ्रेंड्स प्रतिभा के कारण, यानी कि प्रतिभा के साथ, जो कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। तो मैं सेंटेंस को पूरा कर देता हूँ। प्रभावपूर्णता, व्याख्या, मौलिकता और लचीलापन प्रतिभा के साथ संबंधित तत्व है, जो कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रतिभाशाली विद्यार्थी शिक्षार्थियों को खाली स्थान दिया है से जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है, यानी कि किसके किससे जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है। तो वह है ऑप्शन नंबर वन फ्रेंड्स, स्मरण। स्मरण से जुड़े प्रश्नों पर अधिक समय देने के लिए कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे and the last question of this video, अध्यापक के दृष्टिकोण से प्रतिभाशालिता किसका संयोजन है। तो ये हमें बताना है कि किसका संयोजन है। तो थर्टी का जो राइट आंसर है वो है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन, उच्च योग्यता, उच्च सृजनात्मकता, उच्च वचनबद्धता का संयोजन है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कंप्लीट किया है और ये टॉपिक आपकी आगामी परीक्षा, जैसा कि मैंने आपको बताया है, ctet का एग्जाम हो या किसी भी राज्य के टेट का एग्जाम हो या सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा हो या DSSSB का एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, क्योंकि आपके लाइक मेरे लिए एक मॉरल का काम करते हैं और मुझे अगली वीडियो जल्दी से जल्दी बनाने के लिए प्रेरित करते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों में जो भी इन सब टॉपिक की या इन सब पेपर्स के लिए तैयारी कर रहे हैं आप उनको शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।